हेरी किचन डॉट कॉम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो शुरू करते हैं आज की रेसिपी।
आज मैं बनाने जा रही हूँ aloo ka lachha, जो एक फास्टिंग रेसिपी है। आलू का लच्छा बहुत ही क्रिस्पी बनता है। ये मैं आपको दिखाती हूँ कि कितना क्रिस्पी बनता है, तो आप ये वीडियो लास्ट तक देखें। तो चलो बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ मैंने तीन आलू लिया है और इसका छिलका निकाल कर पानी में भिगोए रखा था। अब हम आलू का लच्छा बनाएंगे। हमने एक ग्रेडर लिया है, इससे हम आलू का लच्छा बना लेते हैं। इस तरीके से हम आलू का लच्छा बनाएंगे। इसी तरह हम सारे आलू का लच्छा बना लेते हैं। हमने सारे आलू का लच्छा बना लिया है और पाँच छः सात पानी से हम इसे धोकर साफ कर लेते हैं। इसमें जो स्टार्च है वो निकल जाएगा। हमने लच्छा को अच्छी तरह से धोकर साफ कर लिया है और चालनी की मदद से जो बचा हुआ पानी था वो हमने निकाल दिया है। और अब हम एक टावल लेंगे। आप चाहे तो किचन टावल या कॉटन का कपड़ा भी ले सकते हो। अब हम आलू का लच्छा इसमें ऐड कर देते हैं। लच्छे को हम अच्छी तरह से सुखा लेते हैं। लच्छे को हम अच्छी तरह से पोंछ लेते हैं। लच्छा अच्छी तरह से सूख गया है तो अब हम इसे एक प्लेट में रख देते हैं। हमें इस तरह का सूखा लच्छा चाहिए। गैस पर हमने ऑयल गरम करने को रख दिया है और वो लच्छे को हम फ्राई कर लेते हैं। ऑयल हमारा गर्म हो गया है या नहीं हम चेक कर लेते हैं। ऑयल हमारा अच्छी तरह से गर्म हो गया है तो अब हम लच्छे को फ्राई कर लेते हैं। लच्छे को हम हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे। इसे फ्राई होने में दो से तीन मिनट लगेगी। जब हम गर्म ऑयल में लच्छे को डालेंगे तो ऑयल में उबाल आएगा। ऑयल में से उबाल चला जाएगा, तब हम लच्छे को पलट देंगे। लच्छे का कलर अच्छी तरह से चेंज न हो जाए तब तक हम इसी तरह से इसे पलटते रहेंगे। अब लच्छे का कलर चेंज हो गया है और एक क्रिस्पी बन गया है तो अब हम इसे निकाल लेते हैं। अब इसी तरह हम सारे लच्छे को फ्राई कर लेते हैं। अब हम मूंगफली को फ्राई कर लेते हैं।
इस तरह से हम मूंगफली को दो मिनट फ्राई करेंगे। मूंगफली हमारी फ्राई हो गई है, तो अब हम इसे एक प्लेट में रख देते हैं। इसी तरीके से हम कड़ी पत्ते को भी फ्राई कर लेते हैं। लच्छे को हम एक बाउल में निकाल लेते हैं। अब फ्राई की हुई मूंगफली हम इसमें ऐड कर देते हैं। अब मसाला ऐड कर देते हैं। एक चम्मच नमक लेंगे, एक चम्मच काली मिर्च पाउडर लेंगे और हम अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेते हैं।
और ऊपर से हम नीम के पत्ते डाल देते हैं, वो ऑप्शनल है, आप चाहे तो डाल सकते हो। आप देख सकते हो कितना अच्छा बना है लच्छा।
I hope कि मेरे वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट में बताइए, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और एरिस किचन को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.